नमस्कार, विजन आईएएस के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक की सबसे पहली खबर है विकास वित्त संस्थानों से। सरकार ने बड़ी अवसंरचना परियोजनाओं के वित्त पोषण के लिए विकास वित्त संस्थानों यानी डेवलपमेंट फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस को पुनर्जीवित करने की योजना निर्मित की है। दरअसल डेवलपमेंट फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस या विकास बैंक मुख्य रूप से अर्थव्यवस्था के विभिन्न क्षेत्रों को विकास वित्त प्रदान करने के लिए सरकार द्वारा प्रोत्साहित एक संस्था है। उदारीकरण के बाद के युग में डीएफआईज को प्राप्त सरकारी समर्थन राजकोषीय कारणों से कम हो रहा था और ये बाजार की दक्षता के निर्माण के पक्ष में अधिक था। वर्तमान में बैंकिंग क्षेत्र में बढ़ती गैर निष्पादित परिसंपत्तियों के कारण सरकार डीएफआईज को पुनर्जीवित करने की योजना बना रही है। प्रस्तावित डीएफआई का उपयोग राष्ट्रीय अवसंरचना पाइपलाइन के तहत अभिनिर्धारित सामाजिक और आर्थिक दोनों प्रकार की अवसंरचना परियोजनाओं के वित्त पोषण के लिए किया जाएगा। सरकार डीएफआईज को पुनर्जीवित करने के लिए दो विकल्पों की तलाश कर रही है। पहला है कि क्या डीएफआई को सरकार द्वारा बढ़ावा दिया जाना चाहिए और दूसरा है क्या इन्हें निजी क्षेत्र में परिवर्तित कर दिया जाना चाहिए, जिसमें सरकार की हिस्सेदारी केवल उनचास प्रतिशत ही सीमित रहे। यदि डीएफआईज को पूर्णतया सरकार के स्वामित्व में कर दिया जाए तो निधि संग्रहण करना सरल हो जाएगा, परंतु सीबीआई, सीवीसी और कैग जैसे निकायों द्वारा जांच एक चिंता का विषय बन जाएगा। आपको बता दें कि एक निजी क्षेत्र के रूप में डीएफआईज ऐसी किसी भी प्रकार की जांच के भय के बिना ही कार्य कर सकती हैं। निजी क्षेत्र की प्रकृति वाले डीएफआईज के लिए ये आवश्यक होगा कि सरकार निजी क्षेत्र पर विश्वास करे और इन डीएफआईज को भी ऐसे लाभ प्रदान करे जैसा कि सरकार सामान्य राज्य के स्वामित्व वाले डीएफआईज को उपलब्ध कराती हैं। अगली खबर बहुआयामी निर्धनता सूचकांक से संबंधित है। हाल ही में नीति आयोग को वैश्विक बहुआयामी निर्धनता सूचकांक यानी मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स के निगरानी तंत्र का लाभ प्राप्त करने का उत्तरदायित्व प्रदान किया गया है। सरकार ने सुधार और विकास के संचालन के लिए वैश्विक सूचकांकों यानी global indices to drive reform and growth GIRG पर आधारित प्रक्रिया के माध्यम से उनतीस चयनित वैश्विक सूचकांकों में देश के प्रदर्शन की निगरानी करने का निर्णय लिया है। वैश्विक एमपीआई इसका एक भाग है। नीति आयोग को एमपीआई की एक नोडल एजेंसी के रूप में वैश्विक एमपीआई के निगरानी तंत्र का लाभ प्राप्त करने का उत्तरदायित्व सौंपा गया है ताकि सुधारों का संचालन किया जा सके। नीति आयोग ने इस संबंध में एक बहुआयामी निर्धनता सूचकांक समन्वय समिति यानी एमपीआईसीसी का गठन भी किया है। आइए अब जानते हैं जीआईआरजी प्रक्रिया के उद्देश्य को। कई महत्वपूर्ण सामाजिक और आर्थिक मापदंडों पर भारत के प्रदर्शन का मापन और निगरानी करने की आवश्यकता को पूर्ण करना, आत्म सुधार के उपकरणों के तौर पर इन सूचकांकों के उपयोग को सक्षम करना, इसके साथ ही सरकारी योजनाओं के अंतिम लक्ष्य तक कार्यान्वयन में सुधार करते हुए नीतियों में संशोधन करना आदि। आइए जानते हैं वैश्विक एमपीआई के बारे में। ये 107 विकासशील देशों को शामिल करने वाला बहुआयामी निर्धनता का एक अंतर्राष्ट्रीय मापन है। ये कौन निर्धन है और वह क्यों निर्धन है, दोनों की पहचान करता है। इसकी गणना इसके अंतर्गत तीन समान रूप से भारित आयामों में सर्वेक्षण किए गए परिवार को 10 मानकों पर आधारित अंक प्रदान करके की जाती है। ये तीन आयाम हैं स्वास्थ्य, शिक्षा और जीवन स्तर। ये राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण का उपयोग करता है। वर्ष 2020 के वैश्विक एमपीआई के अनुसार भारत बासठवें स्थान पर है और वर्ष 2005-6 से वर्ष 2015-16 के बीच इसकी बहुआयामी निर्धनता में सर्वाधिक कमी दर्ज की गई है। अगली खबर डीआरडीओ से संबंधित है। रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ ने हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेटर व्हीकल का सफलतापूर्वक उड़ान परीक्षण किया है। रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ ने एचएसटीडीवी की उड़ान परीक्षण के साथ हाइपरसोनिक एयर ब्रीदिंग स्क्रैमजेट तकनीक का भी सफलतापूर्वक प्रदर्शन किया है। इसके साथ ही अब भारत अमेरिका, रूस और चीन के बाद इस तकनीक को विकसित करने वाला चौथा देश बन गया है। एचएसटीडीवी एक मानव रहित स्क्रैमजेट प्रमाणित विमान है जो हाइपरसोनिक गति से उड़ान भर सकता है। हाइपरसोनिक उड़ान का मतलब है कि ये ध्वनि की गति से पाँच गुना अधिक तीव्र गति से उड़ान भरने में सक्षम है। आइए अब आपको बताते हैं रैमजेट के बारे में। रैमजेट इंजनों का एक प्रकार है जिसे एयर ब्रीदिंग इंजन कहा जाता है। टर्बोजेट इंजन के विपरीत एक रैमजेट इंजन में कोई टरबाइन नहीं होता है। ये वायु को संपीड़ित करने के लिए वाहन की अग्रिम गति का उपयोग करता है। अधिकांश मिसाइलों में रैमजेट प्रौद्योगिकी का उपयोग किया जाता है, जो कि लगभग मैक तीन की सुपरसोनिक गति पर कुशलतापूर्वक प्रक्षेपित होने में सक्षम होती है। लेकिन जब विमान हाइपरसोनिक गति पर उड़ान भरता है तो उनके प्रदर्शन में गिरावट आती है। स्क्रैमजेट इंजन रैमजेट इंजन का ही एक परिष्कृत संस्करण है, क्योंकि ये हाइपरसोनिक गति पर कुशलतापूर्वक उड़ान भर सकता है और सुपरसोनिक दहन को बनाए रखने में सक्षम होता है। इस तरह इसे सुपरसोनिक दहन रैमजेट या स्क्रैमजेट के रूप में जाना जाता है। आइए जानते हैं स्क्रैमजेट प्रौद्योगिकी के लाभ। इस तकनीक का भविष्य की लंबी दूरी की क्रूज मिसाइलों के लिए कम लागत पर उपग्रहों को प्रक्षेपित करने सहित अनेक असैनिक अनुप्रयोग के लिए उपयोग किया जा सकता है। आइए अब बात करते हैं अफगानिस्तान की। अफगानिस्तान में युद्ध अपराधों की जांच कर रहे अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय के अधिकारियों को अमेरिका द्वारा प्रतिबंधित किया गया। अमेरिका द्वारा ये कहा गया कि आईसीसी यानी इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट की जांच से राष्ट्रीय सुरक्षा को खतरा है। जून 2020 में राष्ट्रपति ट्रंप ने एक कार्यकारी आदेश जारी किया था। इस आदेश के तहत कुछ आईसीसी अधिकारियों पर अनेक प्रतिबंध आरोपित किए गए हैं। संयुक्त राष्ट्र के अनुसार युद्ध अपराध अंतर्राष्ट्रीय मानवीय कानून का गंभीर उल्लंघन है। ये अपराध अंतर्राष्ट्रीय या घरेलू सशस्त्र संघर्ष के दौरान नागरिकों या शत्रु सैनिकों के विरुद्ध किए जाते हैं। क्योंकि अफगानिस्तान आईसीसी का एक सदस्य देश है, इसलिए आईसीसी अपने विधिक अधिकारों के तहत वहां होने वाले अपराधों की जांच कर सकती है। आइए अब आपको अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय यानी इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट और अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय यानी इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के बीच का अंतर बताते हैं।
न्याय निर्णयन के क्षेत्र में देखा जाए तो आईसीसी दांडिक अपराधों की सुनवाई करना, नरसंहार, मानवता के विरुद्ध अपराध, युद्ध अपराध, अतिक्रमण और अपराध इत्यादि पर निर्णय दे सकता है। वहीं आईसीजे यानी इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस वैधानिक विवादों का निपटान, संप्रभुता, सीमा विवाद, समुद्री विवाद, व्यापार व प्राकृतिक संसाधनों से संबंधित विवाद आदि पर निर्णय दे सकता है। आईसीसी की रोम संविधि के तहत इसमें 123 देश शामिल हैं। हालांकि भारत और अमेरिका इसके सदस्य नहीं हैं। वहीं आईसीजे की बात करें तो केवल संयुक्त राष्ट्र या आईसीजे दोनों की सदस्यता प्राप्त देश इसमें शामिल हैं। भारत आईसीजे का सदस्य है। प्राधिकृत संविधि की बात करें तो आईसीसी रोम संविधि का अनुपालन करता है, वहीं international court of justice ICJ संविधि का अनुपालन करता है। न्यायालय के गठन की बात करें तो आईसीसी में नौ वर्ष की अवधि के लिए निर्वाचित 18 न्यायाधीशों से गठित और भावी अवधि के लिए उनका पुनर्चयन नहीं किया जा सकता। वहीं आईसीजे नौ वर्ष की अवधि के लिए निर्वाचित पंद्रह न्यायाधीशों से गठित है और उनका पुनर्चयन किया जा सकता है। अधिकार क्षेत्रों की बात करें तो आईसीसी व्यक्तियों का आपराधिक अभियोजन कर सकता है। वहीं आईसीजे के पास दो प्रकार के अधिकार क्षेत्र हैं। पहला है विवादास्पद क्षेत्राधिकार और दूसरा है परामर्शदात्री अधिकार क्षेत्र। आईसीसी में अपील का निर्णय अपील चैम्बर द्वारा लिया जाता है, वहीं आईसीजे में अपील का कोई प्रावधान नहीं है। अगली खबर भारतीय रिजर्व बैंक से संबंधित है। भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा गठित केवी कामत समिति ने ऋण पुनर्रचना की अनुशंसा की है। पिछले महीने में आरबीआई द्वारा केवी कामत की अध्यक्षता में एक विशेषज्ञ समिति के गठन की घोषणा की गई थी। इस समिति का कार्य कोविड 19 से संबंधित तनाव के समाधान ढांचे के तहत समाधान योजनाओं में शामिल किए जाने वाले आवश्यक वित्तीय मापदंडों और साथ ही ऐसे मापदंडों के लिए क्षेत्रक विशिष्ट मानदंडों पर अनुशंसाएं प्रदान करना था। ऋण पुनर्रचना के लिए पहचान किए गए क्षेत्रों में शामिल हैं विद्युत, निर्माण, लौह और इस्पात, सड़कें, अचल संपत्ति, उपभोक्ता टिकाऊ वस्तुएं, विमानन, खनन आदि। क्षेत्रों की पहचान वित्तीय मापदंडों के अपने विश्लेषण के आधार पर की गई है, जिसमें लीवरेज, तरलता और ऋण चुकाने की क्षमता से संबंधित पहलू शामिल हैं। लीवरेज का अर्थ है ऋण पूंजी और साधारण शेयरों के मूल्य का अनुपात। आइए जानते हैं केवी कामत समिति के सुझाव। इसके तहत त्वरित परिवर्तन के लिए खातों का कम, मध्यम और गंभीर तनाव के तहत वर्गीकरण किया जा सकता है। कम और मध्यम तनाव वाले मामलों के लिए सरलीकृत पुनर्रचना यानी सिंप्लीफाइड रीस्ट्रक्चरिंग और गंभीर तनावयुक्त मामलों के लिए व्यापक पुनर्रचना यानी कॉम्प्रिहेंसिव रीस्ट्रक्चरिंग के उपाय किए जा सकते हैं। यहाँ ऋण पुनर्रचना एक ऐसी प्रक्रिया है जो उधारकर्ताओं को उनके ऋण भुगतान को पुनर्निर्धारित करने में, एक सीमित ऋण चुकाने या पुनर्भुगतान अवकाश प्राप्त करने में या उनके मौजूदा ऋणों पर ब्याज दर को कम करने में सक्षम बनाएगी। आइए आपको बताते हैं वर्तमान ऋण पुनर्रचना के लाभ। कोविड 19 महामारी के द्वारा प्रतिकूल रूप से प्रभावित कंपनियों को सहयोग प्रदान किया जा सकता है। इसके अलावा बैंक एनपीएज में हो रही बढ़ोतरी को रोकने में सक्षम होंगे।
आइए अब जानते हैं कुछ संक्षिप्त किंतु महत्वपूर्ण खबरों के बारे में। सरकारी विज्ञापनों की विषय वस्तु के विनियमन के लिए समिति। केंद्र सरकार ने उच्चतम न्यायालय द्वारा जारी किए गए निर्देशों के अनुपालन में सभी मीडिया प्लेटफॉर्मों पर सरकारी विज्ञापनों की विषय वस्तु के लिए विनियमन की निगरानी के लिए सीसीआरजीए यानी committee on content regulation in government advertising का गठन किया है। इसे सामान्य जन की शिकायतों के निवारण के लिए अधिदेशित किया गया है। साथ ही ये सरकारी विज्ञापनों की विषय वस्तु के विनियमन से संबंधित उच्चतम न्यायालय के दिशा निर्देशों के उल्लंघन के मामलों में स्वतः संज्ञान ले सकती है और अनुशंसाएँ भी प्रदान कर सकती है। हाल ही में इस समिति ने स्पष्ट किया है कि यदि राज्य उच्चतम न्यायालय द्वारा अनिवार्य किए गए विषय वस्तु विनियमन के अनुरूप समितियों का गठन नहीं करते हैं तो इसे उच्चतम न्यायालय के आदेश की अवमानना माना जाएगा। श्रीलंकाई संविधान में तेरहवां संशोधन। ये संशोधन इस द्वीप के नौ प्रांतों के प्रशासन के लिए स्थापित प्रांतीय परिषदों को शक्ति हस्तांतरण संबंधी उपायों के लिए उपबंध करता है। ये श्रीलंका के निर्जातीय संघर्ष को समाप्त करने के लिए जुलाई उन्नीस सौ सत्तासी में किए गए भारत श्रीलंका समझौते का एक परिणाम है। इसका उद्देश्य तत्कालीन उत्तर पूर्वी प्रांत, जिसमें तमिल बहुल क्षेत्र शामिल है, उसको राजनीतिक शक्तियों के हस्तांतरण के लिए उपाय तलाशना था। संयुक्त राष्ट्र बाल कोष यूनिसेफ कोविड वैक्सीन की वैश्विक खरीद और आपूर्ति का नेतृत्व करेगा। निम्न और निम्न मध्यम आय वाले बयानवे देशों के लिए कोविड वैक्सीन की वैश्विक खरीद और आपूर्ति प्रयास का नेतृत्व कोवैक्स फैसिलिटी की ओर से अब यूनिसेफ द्वारा किया जाएगा। ये 80 उच्च आय वाली अर्थव्यवस्थाओं को समर्थन प्रदान करने के लिए एक खरीद समन्वयक यानी प्रोक्योरमेंट कोऑर्डिनेटर के रूप में भी कार्य करेगा। कोवैक्स एक वैश्विक पहल है जो उच्च आय और निम्न आय वाले दोनों प्रकार के देशों में कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की विश्वव्यापी उपलब्धता को सुनिश्चित करेगी। यूनिसेफ विश्व का सबसे बड़ा वैक्सीन खरीदार है। ये नियमित टीकाकरण सुनिश्चित करने और रोगों के प्रकोप से निपटने के लिए लगभग 100 देशों की ओर से प्रतिवर्ष वैक्सीन की 2 बिलियन से अधिक खुराक की खरीद करता है। सिलिकोसिस। सिलिकोसिस फेफड़े का एक विकार है जो रेत, चट्टान या क्वार्ट्ज जैसे खनिज अयस्कों का प्रसंस्करण करने वाले कारखानों में कार्य करते समय सिलिका डस्ट के अंतःश्वसन से उत्पन्न होता है। इसके निरंतर संपर्क में बने रहने से सिलिका फेफड़ों और श्वास नली में जमा हो जाता है। इस तरह ये प्राणघातक सिद्ध हो सकता है। हाल ही में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग द्वारा मिनाखान में सिलिकोसिस प्रभावित लोगों को क्षतिपूर्ति प्रदान करने में निष्क्रियता दिखाने पर पश्चिम बंगाल सरकार को प्रश्नगत किया गया था। भारतीय खाद्य संरक्षा एवं मानक प्राधिकरण फसाई द्वारा विद्यालयों में अस्वास्थ्यकर भोजन पर प्रतिबंध।
फसाई ने विद्यालयी बच्चों के लिए सुरक्षित एवं संतुलित आहार की उपलब्धता को सुनिश्चित करने के लिए नए विनियमों को अधिसूचित किया है, जिसमें स्पष्ट किया गया है कि पैकेज्ड फ़ूड कंपनियाँ विद्यालय परिसर में या उसके बाहर किसी भी दिशा में 50 मीटर की दूरी पर ऐसे उत्पादों का विज्ञापन या बिक्री नहीं करेंगी जो संतृप्त वसा यानी सैचुरेटेड फैट, चीनी, सोडियम या ट्रांस फैट की उच्च मात्रा से युक्त या निर्मित हों। कंपनियों को निःशुल्क नमूने, खिलौने, ट्रेडिंग कार्ड, परिधान, क्लब सदस्यता आदि की पेशकश करके भी अस्वास्थ्यकर खाद्य उत्पादों को बढ़ावा देने की अनुमति नहीं होगी। हट्टी स्वर्ण खान कर्नाटक। ये खदान कर्नाटक के रायचूर ज़िले में स्थित है। Hutti gold mines company limited Karnataka सरकार के स्वामित्वाधीन है। ये देश में प्राथमिक स्वर्ण की एकमात्र उत्पादक कंपनी है। भारत में स्वर्ण की कार्यरत खदानें हैं कर्नाटक में कोलार, हट्टी और ऊटी, झारखंड में हीरा बुद्दीनी खान और आंध्र प्रदेश में रामगिरी गोल्डफील्ड। वर्ष 1902 में परिचालन आरंभ करने वाली हट्टी खदान विश्व की सबसे प्राचीन खदानों में से एक है। शोधकर्ताओं के मुताबिक इस क्षेत्र में खनन गतिविधि लगभग 1900 वर्ष पूर्व से परिचालित हो रही है। इंडियन मर्चेंट्स चैम्बर आईएमसी। हाल ही में IMC chambers of commerce of industry के 114वें स्थापना दिवस समारोह का आयोजन किया गया है। ये देश का सबसे पुराना चैम्बर ऑफ़ कॉमर्स है, जिसके सदस्यों में महात्मा गांधी भी शामिल थे। इसे स्वदेशी आंदोलन के अंतर्गत भारतीय व्यवसायियों का प्रतिनिधित्व करने के लिए वर्ष 1907 में स्थापित किया गया था। इसका मुख्यालय मुंबई में है। इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।